Hello and welcome friends, Google sheet सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। और आज की ये वीडियो है गूगल शीट की। यहाँ पर देख सकते हैं कुछ प्रोडक्ट्स के नाम दिए हुए हैं और यहाँ पे उनकी प्राइस लिखी हुई है और फिर यहाँ पर यूनिट की बात करी गई है। तो अगर हमको टोटल करना है, देखिए ध्यान दीजिएगा, टोटल करना बहुत आसान है, बहुत आसानी के साथ टोटल किया जा सकता है जैसे एक्सेल में आप करते हैं। तो यहाँ पर हमें टोटल करना है तो इक्वल्स टू लगा लेंगे, ठीक है। और इक्वल्स टू लगाने के बाद पहला वाला प्राइस सेलेक्ट करेंगे, कर लिया। मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे, लगा भी दिया, देख सकते हैं आप। और फिर पहले वाले यूनिट को सेलेक्ट करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो हमारा टोटल आ जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ है, ये एक्सेल नहीं है, ये गूगल शीट है, यहीं पर प्रॉब्लम हो जाती है। तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको कोई ऊपर फिल का ऑप्शन दिखाई नहीं पड़ता है। और अगर आप इसको drag करते हैं, लाइक यहाँ पे देखिए, यहाँ पर क्लिक किया मैंने, ये देखिए यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर अभी भी कोई फिल का ऑप्शन नहीं दिखाई पड़ रहा है। तो फिल का ऑप्शन दिखाई कब पड़ेगा और कैसे हम इसको फिल कर पाएंगे, तो यहाँ पर ऊपर वाले सेल में एक बार क्लिक कीजिएगा तो आपको ऑटो फिल का ऑप्शन नज़र आ जाता है। ये बहुत आसान है, देखिए एक बार आप समझ जाएंगे तो मोबाइल में भी इसको यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ ऑटो फिल पे क्लिक कर दीजिए, जैसे ही ऑटो फिल पे क्लिक करेंगे तो आपका टोटल होके आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए दूसरा सवाल ये है कि यहाँ पर प्राइस है, यहाँ पर यूनिट है, आपने टोटल कर लिया। अब इस टोटल का टोटल हमें करना है, ठीक है। और इस टोटल का टोटल कैसे करना है हमें, इस टोटल का टोटल ऐसे करना है हमें कि हम ये टोटल नहीं करना चाहते, ठीक है, ये टोटल हम नहीं करना चाहते और फिर भी इस टोटल का टोटल हम करना चाहते हैं। तो पहले तो मैं इसको क्लियर कर देता हूँ, ठीक है, क्लियर कर दिया। इसके लिए हम एक फार्मूला यूज़ करेंगे जो कि हम आमतौर पर एक्सेल में भी यूज़ करते हैं और वो फार्मूला है SUMPRODUCT का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको यूज़ करना है SUMPRODUCT, तो यहाँ लगा लीजिए S U M P R O D U C T, तो ये आ गया SUMPRODUCT। तो SUMPRODUCT फार्मूला ही हमें यूज़ करना है। ब्रैकेट को ओपन करेंगे, पहला वाला रेंज यानी कि ये प्राइस वाला पहला रेंज कर लेंगे सेलेक्ट, कर लिया। और प्राइस वाली रेंज को सेलेक्ट करने के बाद कॉमा लगाना है, कॉमा लगा हुआ है ऑलरेडी, ठीक है। अगर आपके में कॉमा ना आ रहा हो तो आप इस तरीके से कॉमा लगा सकते हैं। इसके बाद क्या करना है, आपको दूसरी वाली रेंज को सेलेक्ट करना है, कुछ इस तरीके से। ये दूसरी वाली रेंज, पूरी रेंज सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा कि इधर उधर ना हो ये, ठीक है। तो ये पूरा रेंज आपको सेलेक्ट करना है। देखिए मेरे में इधर उधर हो जा रहा है थोड़ा सा, तो आपको ऐसे नहीं करना है, पूरा रेंज सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो पूरा रेंज जब सेलेक्ट करेंगे तब आपका काम होगा। तो यहाँ से जा कर के मैं इसको हटाता हूँ, सही से नहीं हो रहा है ये, तो ये हटा दिया हमने पूरा। अब हम फिर से इस रेंज को सेलेक्ट कर लेते हैं, यूनिट वाली रेंज को। तो ये हमने सेलेक्ट कर लिया। अब ये सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करना है, ठीक है।
ब्रैकेट को क्या करना है, क्लोज करना है। ये लीजिए हमने ब्रैकेट को कर दिया क्लोज और प्रेस करना है एंटर। तो जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि टोटल का टोटल बिना टोटल किए आपका आ जाएगा। तो आई होप की बात समझ में आई होगी कि SUMPRODUCT कैसे यूज़ होता है और कैसे हम फिल कर सकते हैं डेटा को with the help of Google sheet. Google sheet में जब आप मोबाइल से यूज़ कर रहे हो, Android phone में यूज़ कर रहे हो, तो इनेबल फिल हैंडल कैसे हम चालू रखेंगे और कैसे नीचे जो है चीज़ें फिल होती जाएंगी जैसे ही हम drag करते जाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती हो तो आप इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.